क्या AKSHRASINGH को पछतावा है कि उन्होंने पवन सिंह के खिलाफ इतना कुछ कहा और अब उनके लिए कैरियर खत्म होने वाली नौबत आ गई है? जी हाँ, ऐसा सोशल मीडिया पर लोग कहना चालू कर दिए हैं कि AKSHRASINGH को पछतावा है। ज़्यादातर लोगों का मानना है कि AKSHRASINGH को ये सब कुछ करना ही नहीं चाहिए था। और तो और भोजपुरी इंडस्ट्री की भी कई ऐसी बड़ी हस्तियां हैं जिनका ये मानना था कि AKSHRASINGH ने जो पवन सिंह के खिलाफ बोला है उससे बेटर ये होता कि AKSHRASINGH पवन सिंह के साथ बैठकर बात कर लेती या मसले को आपस में सुलझा लेती। लेकिन क्या ये मसला आपस में सुलझने जैसा था? अगर मसला सुलझने जैसा होता तो AKSHRASINGH जैसी बड़ी अभिनेत्री इतना बड़ा कदम उठाती या यूं कह ले अपने पैर पर खुद कुल्हाड़ी मारती। वैसे AKSHRASINGH के पास फिल्में आना तो पहले से ही काफी कम हो चुकी थी। हाँ, गाहे बगाहे वो रितेश पांडे और प्रदीप पांडे चिंटू के साथ भले फिल्में कर रही हैं, लेकिन ये फिल्में कोई हाई बजट की नहीं है। या यूं कह ले कि AKSHRASINGH पवन सिंह जैसे सुपरस्टार के साथ नजर आ चुकी थी तो उनके लिए तो ये सब कुछ छोटा ही है। लेकिन अब सोशल मीडिया पर लोग AKSHRASINGH से कई सवाल पूछ रहे हैं। सवाल ये पूछ रहे हैं कि AKSHRASINGH उन कंपनियों का नाम बताएं जिन कंपनियों में उनके गाने को लेने से इनकार कर दिया या फिर रिलीज करना नहीं चाहा। कुछ तो सोशल मीडिया पर ये भी ट्रोल कर रहे हैं AKSHRASINGH को, अगर पवन सिंह उनके साथ काम करना बंद कर चुके थे तो रितेश पांडे, अमरीश सिंह और तो और प्रदीप पांडे चिंटू उनके साथ काम कैसे कर रहे थे। वैसे AKSHRASINGH की इस लड़ाई में AKSHRASINGH अब धीरे धीरे ही सही लेकिन अकेली पड़ती नजर आ रही है। हाल ही के दिनों में पवन सिंह जिस तरह से सोशल मीडिया में आए हैं या यूं कह लें जिस तरह से उनकी तस्वीरें सामने आई हैं, उन्हें देखकर ये लग रहा है कि इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ा है। सो कॉल्ड सुपरस्टार से लेके सुपरस्टार एक्ट्रेस तक भी किसी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, क्योंकि सभी एज यूजुअल पवन सिंह के साथ नज़र ऐसे ही आ रहे हैं जैसे पहले नज़र आ रहे हैं। वैसे आजकल पवन सिंह और अंजना सिंह की एक फ़ोटो बड़ी मीडिया में वायरल हो रही है जिसमें पवन सिंह उनका बिलेटेड वाला हैप्पी बर्थडे मना रहे हैं और उन्हें केक खिला रहे हैं।
वैसे जब अंजना सिंह से भी AKSHRASINGH के बारे में सवाल पूछा गया था, तब अंजना सिंह का एक बयान जो काफ़ी सुर्खियां बनाया था वो ये था कि जब इन दोनों में प्यार हुआ तो मीडिया को नहीं बुलाया गया, लेकिन आज जब झगड़े हो रहे हैं तो मीडिया क्यों बुलाई जा रही है। वैसे आपको बता दें कि अंजना सिंह के साथ साथ भोजपुरी इंडस्ट्री की कई ऐसी एक्ट्रेसेस हैं जिनका यही मानना था कि AKSHRASINGH को ये नहीं करना चाहिए था। वैसे नपा तुला बयान तो अक्षरा की बेस्ट फ्रेंड आम्रपाली दुबे ने भी दिया है। उनका बयान सुनकर यही समझ में नहीं आता कि आम्रपाली पवन की तरफ बोल रही हैं या अक्षरा की तरफ बोल रही हैं। खैर, ये सारा कुछ हम इसलिए आपको बता रहे हैं कि सोशल मीडिया आजकल एक बहुत बड़ा जरिया हो गया है किसी के भी इमेज को अप एंड डाउन करने के लिए, लेकिन यहाँ जो कुछ कहा नहीं जाता उस पर भी स्टोरी बन जाती है। तो आपको ये बता दें कि AKSHRASINGH का ऐसा कोई बयान नहीं आया है जिससे कि उन्हें पछतावा हो या उन्हें रिग्रेट हो कि उन्होंने पवन सिंह के खिलाफ ऐसी मुहिम क्यों की या उन्होंने पवन सिंह पर ऐसे आरोप अभी क्यों लगाए, पहले क्यों नहीं लगाए। ऐसा तो फिलहाल में कोई बयान नहीं आया है। हाँ, अगर ऐसा कुछ होता है और उन दोनों में सुलह होती है तो भाई ये भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए सबसे बड़ा अच्छा दिन होगा, क्योंकि इन दोनों सुपरस्टार की फैन फॉलोइंग बहुत तगड़ी है और अगर इन दोनों में सुलह हो जाती है तो ये भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए सुनहरे दिन से कम नहीं होगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए।